Welcome to my cg exam. आज हम लोग cgpsc mains का एक टॉपिक करेंगे मैथ्स का, जो कि पेपर 4 है और उसका पार्ट 2 है, भाग 2 है। और वो टॉपिक का नाम है Rational Expression. Rational Expression को हिंदी में परिमेय व्यंजक बोला जाता है। तो ये टॉपिक हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे, मेंस के हिसाब से पढ़ेंगे। और तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा इंस्टाग्राम पेज है, आप इसे सब्सक्राइब भी, लाइक भी कर सकते हैं। आ, ये हमारा व्हाट, आप अगर अभी तक आपने हमको सब्सक्राइब नहीं किया ना तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। अगर ये वीडियो पसंद आया तो आपको लाइक करिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम पेज है, आप इसे हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मैं रैशनल नंबर से स्टार्ट करता हूँ। जो टॉपिक है Rational Expression है। मैं स्टार्टिंग बहुत बिगिनिंग से कर रहा हूँ, बहुत ईजी तरीके से, बहुत छोटे तरीके से मैं समझाता हूँ और एकदम स्टार्टिंग से ले रहा हूँ, ठीक है। तो रैशनल नंबर बताने से पहले मैं आप लोगों को प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक और परिमेय संख्या बताता हूँ। परिमेय संख्या मतलब इंग्लिश में रैशनल नंबर होता है। प्राकृतिक संख्या को हम लोग नेचुरल नंबर बोलते हैं। ये नेचुरल नंबर है। नेचुरल नंबर में आता है 1 2 3 4 5 6 7 अप टू इनफाइनाइट तक, ये नेचुरल नंबर में आता है। नेचुरल नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं हिंदी में? प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। यहाँ पर मैंने साइड में लिखा हुआ है, आपको दिख रहा है यहाँ पर प्राकृतिक संख्या। ये प्राकृतिक संख्या को नेचुरल नंबर कहा जाता है, जिसमें 1 2 3 4 आता है, जीरो नहीं आता। ये दिमाग में रखिएगा, जीरो जो है, शून्य जो है वो नहीं है इसके अंदर, नेचुरल नंबर में। नेचुरल नंबर के अंदर में जीरो नहीं है, ना कि कोई फ्रैक्शंस भी नहीं है, पॉइंट वन कुछ नहीं आता, केवल 1 के बाद 2 आएगा, 2 के बाद जस्ट 3 आता है, 3 के बाद 4 आएगा। ये नेचुरल नंबर है। अब नेचुरल नंबर में जीरो ऐड कर दूं, मतलब नेचुरल नंबर में जीरो तो नहीं था, तो नेचुरल नंबर में अगर मैं जीरो रख दूं, नेचुरल का जो सेट है उसमें जीरो डाल दूं, तो उसको बोलते हैं होल नंबर। होल नंबर मतलब पूर्ण संख्या, जो डब्ल्यू से डिनोट कर रहे हैं, यहाँ पर दिख रहा है आपको स्क्रीन में, ये है पूर्ण संख्या। ये क्या है? होल नंबर। मतलब इसका, इसको मैं कैसे लिखूंगा, जीरो आ जाएगा, 1 के बाद 2, 2 के बाद 3, 3 के बाद 4, 4 के बाद 5 एंड सो ऑन। ये क्या हो जाएगा? होल नंबर्स हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद आता है पूर्णांक। अब इस होल नंबर में नेगेटिव ऐड कर दूं, नेगेटिव मतलब minus one, minus two, minus three, minus four and so on up to infinity, ये ऐड कर दूं तो इसको बोलते हैं पूर्णांक, इंटीजर्स। इसको बोलते हैं इंटीजर्स, इंटीजर। ये इंटीजर को आई से या फिर जेड से डिनोट करते हैं, याद रखिएगा, आई से यहाँ पर लिखा हुआ है ऑलरेडी, हम इसे जेड से भी डिनोट करते हैं, पूर्णांक बोलते हैं हिंदी में। जो अगला आता है वो रैशनल नंबर है। अभी रैशनल नंबर क्या है इसके बारे में हमको स्टडी करना है, इसे हिंदी में परिमेय संख्या कहते हैं। तो मैं आपको बता दूं, हमने नेचुरल पढ़ा, होल पढ़ा, इंटीजर्स पढ़ा, ये तीन पढ़ा। अब इन एक्चुअली नेचुरल में जीरो डाल दिया तो होल बन गया, होल नंबर में सारे नेगेटिव्स को डाल दिया तो इंटीजर बन गया। अब ये जो रैशनल नंबर है इसको क्यू से हम डिनोट करते हैं, इसको हम क्यू से डिनोट करते हैं। ये जो रैशनल नंबर है ना, इसमें ये इंटीजर तो होगा ही, इसके साथ इसमें फ्रैक्शन भी होते हैं, two by three, four by three, minus seven by four, point two, point three, ये सब क्या है, रैशनल नंबर है। तो रैशनल नंबर में पूरा नंबर सिस्टम आ जाएगा, one by two, two by three, one two three four, minus six by four, seven by four, ये सब क्या हो जाएंगे, रैशनल नंबर। तो रैशनल नंबर का डेफिनेशन हो जाता है, परिभाषा हो जाता है, ऐसा नंबर जिसको पी बाई क्यू के रूप में लिखते हैं, जहां पी और क्यू दोनों ही पूर्णांक है। मतलब ये जो पी और ये क्यू है, ये दोनों क्या है, इंटीजर्स हैं, और क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होना चाहिए, है ना। डिनोमिनेटर मतलब अंश, और ये हर बोलते हैं, ये हर कभी जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। बस ये कंडीशन है, बाकी आपको रैशनल नंबर भी क्लियर हो गया होगा। मैं एक बार फिर से आपको रैशनल नंबर बता दूं, जो रैशनल नंबर है वो हमेशा p by Q के फॉर्म में लिखाएगा, जहां ये दोनों p और q क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं। P और q दोनों क्या है, इंटीजर मतलब पूर्णांक संख्या है, और q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। P zero हो सकता है, मतलब zero by two is a rational number, but two by zero is not a rational number, this is not a rational number, ये डिफाइंड नहीं है, not defined हो जाता है ये, लेकिन ये रैशनल नंबर है, हाँ अलाउ है ये, ठीक है। अब जो भी नंबर अब बोलूँ मैं, two by three rational number है, फाइव नेचुरल नंबर है, होल भी है, इंटीजर भी है और रैशनल भी होगा। समझ में आ रहा है आपको, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये बना हुआ है, ये आपको समझ में आएगा, ये नेचुरल नंबर है, one two three four five six seven eight up to infinity तक, बहुत अनंत तक है। अब उसमें मैं जस्ट जीरो ऐड कर दिया तो इस नंबर का क्या नाम पड़ गया, होल नंबर। ये पूरा होल नंबर हो गया। आपको दिख रहा है ग्रीन कलर के जो बैग में है, ये वाला जो है, ये जो मैं अभी इसको शेड कर रहा हूँ, ये क्या है, होल नंबर हो गया। बस मैंने नेचुरल में क्या ऐड किया है, जीरो ऐड किया है। उसके बाद ये होल नंबर में नेगेटिव नंबर ऐड कर दिया, दिख रहा है आपको, तो ये क्या बन गया अब, इंटीजर्स बन गया, ठीक है। ये जो, जो, ये जो है ये पूरा क्या है, इंटीजर है, मतलब इंटीजर जो है वो होल नंबर को कंटेन रखा हुआ है, अपने अंदर रखा हुआ है, और इंटीजर नेचुरल नंबर को भी कंटेंड है, ठीक है। अब इंटीजर में अगर फ्रैक्शन जोड़ दे, minus eight by two, two by three, one by two, five, तो ये पूरा रैशनल नंबर है। आपको दिख रहा है जो पूरा बड़ा रेड कलर का सर्कल है, जो बड़ा वाला, ये क्या है, पूरा रैशनल को डिनोट कर रहा है, ये रैशनल नंबर हो गया हमारे पास। ये पूरा क्या है, रैशनल नंबर है। आपको समझ में आया rational integers, whole number, natural number मैंने बताया, ये नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्या, होल नंबर यहाँ लिखा है पूर्ण संख्या, इंटीजर मतलब पूर्णांक, और रैशनल नंबर मतलब परिमेय संख्या। ये इनका इंग्लिश में और हिंदी में नाम है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये सब रैशनल नंबर और इरेशनल का कॉन्सेप्ट थोड़ा सा क्लियर हुआ। मैं एकदम बेसिक से स्टार्ट किया, एकदम बेसिक है। जहाँ भी आपको समझ नहीं है तुरंत कमेंट कर दीजिएगा, या आप मुझे इंस्टा इंस्टाग्राम में भी कमेंट करके पूछ सकते हैं कि यहाँ पर समझ नहीं आ रहा है, सीधा क्वेश्चन कर सकते हो इंस्टाग्राम में डायरेक्टली आप मुझसे। तो रैशनल नंबर हमको थोड़ा समझ में आया। अब मैं रैशनल नंबर में एक दो चीज़ और बता दूं, आप सभी को पता भी होगा, मैं लेकिन मैं फिर भी एक बार, मैं क्योंकि एकदम बेसिक से स्टार्ट किया हूं इसलिए मैं हर एक चीज़ बताते हुए चलूंगा, कुछ भी नहीं छोड़ूंगा। तो रैशनल नंबर को जोड़ते कैसे हैं, जैसे ये टू बाई फाइव और इसको मुझे जोड़ना है थ्री बाई फाइव के साथ, ये मुझे जोड़ना है। तो मैं सबसे पहले देखूंगा ये दो फ्रैक्शंस हैं, दो रैशनल नंबर है, पहला रैशनल नंबर दो बटे पाँच है और दूसरा रैशनल नंबर तीन बटे पाँच है। इनमें दोनों का हर बराबर है, मतलब डिनोमिनेटर दोनों का सेम है, पाँच है। तो इस केस में जब हर बराबर होता है तो हम उसे पाँच नीचे लिखते हैं और दोनों न्यूमरेटर को जोड़ देते हैं, तो तीन दो पाँच बटे पाँच, ये आपका आंसर आ जाएगा। जो सिंप्लीफाई होकर इसको वन भी लिख सकते हो आप। तो ये ऐसा सिंपल हो जाएगा। लेकिन अगर हर समान नहीं है, मतलब हर मतलब डिनोमिनेटर अगर अलग अलग है, जैसे मैं एग्जांपल से लिख चलता हूँ, थ्री बाई फोर और मुझे ऐड करना है वन बाई थ्री के साथ। अब इसको ऐड करना है तो देखिए डिनोमिनेटर इसका चार है, इसका तीन है, हर बराबर नहीं है। जब हर बराबर नहीं होता ना, उस केस में हम चार और तीन का एलसीएम निकाल लेते हैं। तो इसका एलसीएम आएगा चार और तीन का एलसीएम बारह आ जाएगा। आपको एलसीएम निकालना आता है, नहीं आता तो कमेंट करिएगा, मैं आपको सिखा दूंगा एलसीएम निकालना भी, कोई बड़ी बात नहीं है। तो चार और तीन का एलसीएम बारह आया, अब क्या करते हैं, इस चार से इस बारह को भाग करते हैं, या फिर एक और तरीका बता दूं, इस हर को मुझे बारह बनाना है, हर को क्या बनाना है बारह एलसीएम, तो इसको बनाने के लिए मुझे तीन बाई तीन का गुणा करना पड़ेगा। तीन का गुणा करूंगा, चार तिया बारह हो जाता है, तो ऊपर भी तीन का गुणा कर दूंगा तो तीन तिया नौ हो जाएगा। उस तरह इसमें भी गुणा करेंगे, तीन में क्या गुणा करूं कि हर बारह बन जाए, तो चार बाई चार का गुणा कर देंगे तो ये चार आ गया, तो नौ और चार हो जाता है तेरह बटे बारह, ठीक है, तो इसका आंसर आ जाएगा। सेम माइनस भी सेम होता है, अगर यहाँ प्लस की जगह माइनस होता तो आप सीधा माइनस करते हैं, यहाँ पर घटा दे दो बे तीन गया, माइनस वन बाई फाइव आंसर आता, यहाँ भी नौ में चार गया पाँच बटे बारह आंसर आ जाता है। ये माइनस होता तो क्या हो जाता, नौ में चार गया पाँच बटे बारह आंसर आ जाता। प्लस और माइनस में कोई दिक्कत नहीं है। गुणा और भाग बता दूं, गुणा करना होगा तो दो बटे तीन का गुणा अगर हमें चार बटे पाँच से करना है, तो गुणा जब भी करना होगा या मल्टीप्लाई करना होगा तो आपको सीधा न्यूमरेटर का न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई करना है, डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करना, कुछ नहीं करना है। मतलब फोर टू ज़ा एट आंसर आ जाएगा ऊपर, और नीचे फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन आंसर आ जाएगा, आठ बटे पंद्रह इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? बहुत सरल है मल्टीप्लाई करना। मैं भाग बता दूं आपको, भाग आप कैसे करेंगे। भाग के लिए क्या करना पड़ेगा, जैसे टू बाई फाइव है, इसको भाग करना है चार बटे सात से, ये भाग करना है हमको। तो भाग करना है ना, तो ये पीछे वाले का जो बाद में लिखा है उसका हम रेसिप्रोकल निकालते हैं। रेसिप्रोकल मतलब अंश को हर में भेज देते हैं और हर को हर अंश में भेज देते हैं, ठीक है। तो इसको कैसे कर रहे हैं मैं दिखा रहा हूँ। ये दो बटे पाँच ऐसे ही लिखना है, इसको कोई चेंज नहीं करना, ये एज it is लिखाएगा। ये भाग गुणा में चेंज होता है और ये चार बटे सात का रेसिप्रोकल मतलब सात बटे क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, सात बटे चार हो जाएगा। अब इसे मल्टीप्लाई कर दिए, सात दूनी चौदह और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ऐसे कटेगा। अब कट रहा है तो काट देना, टू सेवन ज़ा एंड टू फाइव ज़ा, तो सात बटे पाँच इसका आंसर आ जाएगा। तो भाग गुणा भी बहुत आसान चीज़ है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। ये आपको समझ में आया। अब जो आगे मैं बता रहा हूँ वो रियल नंबर आपको बता दूं। मैंने अभी हमने पढ़ा नेचुरल नंबर पढ़ा, मतलब प्राकृतिक संख्या, होल नंबर पढ़ा, पूर्ण संख्या, पूर्णांक इंटीजर पढ़ा, रैशनल नंबर भी पढ़े, परिमेय संख्या। अब हम लोग पढ़ लेते हैं real numbers. Real number actually क्या है, ये रैशनल और इरेशनल, ये मैं बताऊंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा डिटेल में कि रैशनल और इरेशनल क्या है। अपरिमेय संख्या, ये रैशनल मतलब परिमेय, इरेशनल मतलब अपरिमेय, ये दोनों मैं बताऊंगा क्या है। जब ये दोनों को मिला देते हैं तो रियल नंबर बनता है। तो रियल नंबर सबसे बड़ा नंबर सिस्टम होगा, ठीक है। रियल नंबर में वन भी आ रहा है क्योंकि नेचुरल नंबर में वन है, तो रियल नंबर में भी आपको दिख रहा है वन है, यहाँ जीरो है तो रियल नंबर भी जीरो है। तो ये जब दोनों को मिला देते हैं हम लोग, किसको दोनों को मिला रहे हैं हम लोग, रैशनल और इरेशनल को जैसे ही मिला दिए तो बन जाता है रियल नंबर। ये बताऊंगा मैं नेक्स्ट क्लासेस में, जो नेक्स्ट इसका भाग दो आएगा, वीडियो पार्ट टू आएगा, उसमें हम इस चीज को देखेंगे। तो चलिए मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। हम लोग Rational Expressions हमारा टॉपिक है, मैं अपने टॉपिक में आ चुका हूँ। ये हमारा cgpsc mains का टॉपिक है, तो इस मेंस को हम लोग कवर करते हैं। Rational Expressions मतलब हो गया परिमेय व्यंजक, परिमेय व्यंजक। तो ये सब Rational Expressions एक सब एग्जांपल है, सिक्स अपॉन छः अपॉन एक्स माइनस वन, ये एक Rational Expressions है। दूसरा एक्सप्रेशन है, ये दिख रहा है आपको जेड की घात दो माइनस वन अपॉन जेड की घात दो धन पाँच, ये सब Rational Expressions का एग्जाम्पल है। ये दूसरा एग्जाम्पल हो गया, ये एक और एग्जाम्पल हो गया। इस तरह से Rational Expressions आते हैं जिनको हमें फैक्टराइज करना पड़ेगा, मतलब गुणनखंड करना है। ये आपके exam में आता है, दो मार्क्स में, तीन मार्क्स में। तो हम इसको देख लेते हैं अभी।
तो रैशनल एक्सप्रेशन स्टार्ट करने से पहले हमको कुछ अलजेब्रा के सिंपल फॉर्मूले आपको जानने पड़ेंगे। जैसे a plus B की पूरी की घात दो का फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका होता है a square plus two a b plus b square. ये आपको जरूरत पड़ेगा ही, मैं आपको बता दूं। इसके अगर माइनस होगा यहाँ पर तो यहाँ माइनस आ जाता है। ये फॉर्मूले बारे में हम डिस्कस कर लेंगे थोड़ी देर बाद, सबको डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। पार्ट टू ये इंट्रोडक्शन चल रहा है, आज इंट्रोडक्शन में मैं सिर्फ इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ इस रैशनल एक्सप्रेशन का। उसके बाद हम पार्ट टू जब वीडियो बनाऊंगा कल तो आपको ये सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कुछ दिख रहा है, solve each of the following equation by factor factoring. हमको फैक्टराइज करना है इनको। तो ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स हैं, इनको फैक्टराइज कैसे करते हैं मैं आपको समझाता हूँ। मध्य पद तोड़ना आपने सुना होगा कभी ना कभी, गुणनखंड करने के लिए मध्य पद को तोड़ा जाता है या मिड टर्म स्प्लिटिंग किया जाता है, उसके लिए वीडियो है। तो चलिए मैं बनाता हूँ, उसको बताता हूँ आपको कैसे। पहला क्वेश्चन मैं कंसिडर कर रहा हूँ, एक्स स्क्वायर, ये माइनस एक्स है और ये बारह इधर आएगा तो प्लस ट्वेल्व इधर आके एल एच एस में आएगा तो माइनस बारह हो जाएगा, इक्वल्स टू जीरो। अब इसमें क्या करना है, इसको मध्य पद बोलेंगे हमेशा, जिसमें एक्स का घात वन होता है ना उसको मध्य पद बोलते हैं। तो मध्य पद कितना, माइनस वन है, ठीक है। तो हमको दो नंबर चाहिए ए और बी, जिनको जोड़ने से आंसर आना चाहिए माइनस वन, और वो ए और बी को गुणा करने से आंसर आना चाहिए माइनस बारह। ये यहाँ पर मैं फिर से बोलूँ, जोड़ने से ये माइनस वन लाना है और गुणा करने से ये और टर्म टर्म लाना है माइनस ट्वेल्व, ठीक है। तो दो नंबर क्या है, तो दो नंबर चार, माइनस चार और तीन है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो माइनस वन आएगा, और इन दोनों को अगर हम गुणा करते हैं तो आंसर माइनस ट्वेल्व आएगा, ठीक है। तो मध्यपद तोड़ने का समझ कॉन्सेप्ट अभी देखिए मैं कैसे तोड़ रहा हूँ। एक्स स्क्वायर, ये माइनस वन को तोड़ रहा हूँ, माइनस चार एक्स प्लस थ्री एक्स, ठीक है, और यहाँ पर माइनस बारह ही लिखा है। केवल मध्य पद जो था वही टूटता है, देखिए आप ध्यान से, ये मध्य पद ही केवल टूटा है। अब यहाँ से कॉमन निकालना और यहाँ से कॉमन निकालना, तो चलिए एक्स और एक्स फोर माइनस एक्स में कॉमन निकालते हैं। यहाँ से मैं कॉमन निकालूंगा, यहाँ से एक्स एक एक्स निकल जाएगा क्योंकि स्क्वायर है तो एक बचा होगा, ये एक्स बाहर निकल गया तो यहाँ बचा होगा माइनस फोर। उस तरह से तीन एक्स और माइनस ट्वेल्व एक्स में, इसमें क्या कॉमन है अपन देख लेते हैं। इसमें थ्री कॉमन है, दिख रहा है हमको, प्लस थ्री में कॉमन निकालूं तो बचेगा एक्स माइनस फोर, यहाँ भी चार तीन बारह होता है, तीन चौक बारह होगा तो यहाँ बारह आ जाएगा, तो मतलब थ्री इस तरह से कॉमन निकले। जब भी आप कॉमन निकालोगे मिड टर्म स्प्लिट करके तो ये दो टर्म आएंगे, एक्स माइनस फोर यहाँ भी आया तो यहाँ भी एक्स माइनस फोर आएगा, दोनों सेम आना चाहिए। अगर यहाँ एक्स प्लस फाइव आता तो यहाँ भी एक्स प्लस फाइव आएगा। अगर ऐसा नहीं हो रहा है, अगर नहीं आ रहा तो आप गलत कर रहे हैं, ठीक है। तो अब एक्स माइनस फोर को एक बार लिखना है और ये एक्स प्लस थ्री को एक बार लिखना है। ये हो गया फैक्टराइज, ये कंप्लीट हो गया, इसको बोलते हैं फैक्टराइजेशन या गुणनखंड करना। ये आंसर आ गया, ठीक है। अभी समझ में नहीं आया कोई दिक्कत नहीं, मैं दूसरा एग्जांपल से आपको और क्लियर कर देता हूँ। जो सेकंड एग्जांपल मैं ले रहा हूँ, सेकंड एग्जांपल मैं कंसिडर करता हूँ। सेकंड एग्जांपल क्या है, एक्स की घात दो प्लस, पहले ये माइनस फोर्टीन को मैं बीच में ले आता हूँ, इधर ले आऊँ तो ये हो जाएगा प्लस फोर्टीन एक्स, क्योंकि मध्य पद केवल एक्स का घात एक वाला होगा, और ये प्लस फोर्टीन, ये हो गया। अब हमको दो नंबर चाहिए जिनको जोड़ने से फोर्टीन आ जाए और इनको गुणा करने से फोर्टी आ जाए। दिख रहा है, जोड़ने से चौदह लाना है और गुणा करने से चालीस लाना है। तो जल्दी से दो नंबर सोचते हैं।
कि जिनको गुणा करने से चौदह और सॉरी जिनको जोड़ने से चौदह और गुणा करने से फोर्टी, तो ऐसा आपके दिमाग में नंबर नहीं आया तो आपको क्या करना है, ये जो गुणा करने वाला जो नंबर है, बड़ा नंबर है फोर्टी, उसको आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है। टू से डिवाइड करो ट्वेंटी आया, टू से डिवाइड करो टेन आया, टू से डिवाइड करो फाइव आया, फाइव से डिवाइड करो वन आया। अब हम इस, अब इन चारों नंबर को कंबाइन करके हम दो नंबर बनाते हैं। जैसे मैं देखो बना रहा हूँ, ये पाँच दूनी क्या होता है, दस होता है, दो दूनी क्या होता है, चार होता है। दस में चार जोड़ दूँ तो चौदह आएगा, हाँ आएगा, मतलब चार में अगर मैं दस जोड़ूँ तो आंसर क्या होता है, चौदह होता है। और चार को दस से गुणा करूँ तो आंसर क्या होता है, चालीस होता है। तो दो नंबर आपको समझ में आ गए, दो नंबर का आइडिया। तो ये जो एक्सप्रेशन है इसको कैसे लिखेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस दस एक्स और यहाँ पर चालीस लिखाएगा। अब यहाँ से आपको दो नंबर से कॉमन निकालना और इन दो से कॉमन निकालना है, ठीक है, उभयनिष्ठ निकालना है। तो यहाँ पर उभयनिष्ठ क्या होगा, एक्स उभयनिष्ठ है तो एक्स कॉमन निकालेंगे तो बचेगा एक्स प्लस फोर। यहाँ दस उभयनिष्ठ है, यहाँ भी दस है, यहाँ भी दस है, तो जैसे ही मैं दस उभयनिष्ठ निकालूँ, कॉमन निकालूँ, तो यहाँ बचेगा एक्स और यहाँ बचेगा चार। तो देखिए फिर से दोनों सेम हो चुके हैं, यहाँ भी एक्स प्लस चार है और यहाँ भी एक्स प्लस चार है। जब दोनों सेम है तो एक्स प्लस चार को कॉमन निकालेंगे तो एक बार लिखेंगे और एक्स प्लस टेन को एक बार लिखेंगे, तो ये हो गया आपका गुणनखंड। आपको I hope समझ में आया होगा कैसे कर रहा हूँ मैं, ठीक है। अगर अभी भी नहीं समझ में आया तो मैं एक एग्जांपल से और समझा देता हूँ, सी वाला, ये इसको मैं ऐसे आपको हिंट दे देता हूँ। इसको मैं मध्य पद तोड़ना है, मध्य पद तोड़ेंगे तो दो, दो नंबर को जोड़ने से बारह लाना चाहिए, ए धन बी को जोड़ने से बारह और इनको गुणा करने से छत्तीस लाना है, ठीक है। तो बहुत ही सरल है, मैं ए को छः ले लूँ और बी को छः ले लूँ तो क्या आ जाएगा, छः और छः को जोड़ने से बारह आ गया, ये बारह आ गया, और इनको गुणा करेंगे तो छः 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 छत्तीस, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स होता है, ठीक है। तो ये भी आ जाएगा। तो इसका मध्य पद भी आप आसानी से तोड़ सकते हैं। बारह बस को आपको ब्रेक करना है, तो बारह को कैसे ब्रेक करेंगे, y square plus six y plus six y equals plus thirty six, ये हो जाएगा। यहाँ से कॉमन निकाला और यहाँ से कॉमन, यहाँ से y common निकलेगा तो बचेगा y plus six, यहाँ से मैं अगर सिक्स कॉमन निकाल दूँ तो बचेगा y plus six, तो दोनों सेम हो गया। तो y plus six एक बार लिखूंगा और यहाँ बचा y और प्लस सिक्स, तो यहाँ भी लिखा जाएगा y plus six, तो ये दोनों सेम आ गई, गुणनखंड हो गई। गुणनखंड बहुत ही आसान है, ये आपको समझ में आया होगा, ठीक है। बाकी ये क्वेश्चन आपको करने हैं, ये डी आपको सॉल्व करना है, ई आपको सॉल्व करना है, एफ आपको सॉल्व करना है, जी आपको सॉल्व करना है। अगर नहीं बने तो मुझे कल कमेंट कर दीजिएगा, आप इंस्टाग्राम में मुझे कमेंट करके मैसेज करके बता सकते हैं कि ये क्वेश्चन नहीं बन रहा है, तो मैं डी ई एफ जी को कल की वीडियो में बता दूंगा, ठीक है। या अगर आपको नहीं बना हो तो मुझे बताइएगा, मेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, अगर बन गया अच्छी बात है, नहीं बने तो मैं कल डी ई एफ जी कर दूंगा। ये Rational Expressions है, ये exam में आते हैं क्वेश्चन में, ये आपको सॉल्व करने आते हैं कि ये reduce the following rational expression in the lowest terms, ठीक है। आपको एक्स की घात दो minus two x minus eight, इसको आपको क्या करना है, फैक्टराइज करना है।
तो इसको फैक्टराइज करना बहुत आसान है, बहुत आसान तरीके से हम इसको फैक्टराइज कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको एक एक्सप्रेशन दिखा दिया हूँ, ये मैं कल सॉल्व करूंगा। ये जो दो वीडियो है, ये जो तीन क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, इस तरह के क्वेश्चन और भी रैशनल एक्सप्रेशन में किस तरह से क्वेश्चन आते हैं, इन सबको मैं कल, कल की वीडियो या परसों की वीडियो जो मैं अपलोड करूंगा उसमें इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दूंगा। अभी आपको जो भी डाउट है, ये इनिशियल स्टेज है, आज पार्ट वन हम कर रहे हैं, तो पार्ट वन के किसी भी कोने में आपको, किसी भी सेक्शन में आपको प्रॉब्लम होता है तो मुझे आप, अ, इंस-, मतलब यही कमेंट कर दिए, व्हाट्स, यूट्यूब में ही कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करके मैसेज करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मैं अब हम पार्ट टू करेंगे तो उसमें मैं ये इसको सॉल्व करके आपको बता दूंगा कैसे इसको सॉल्व करना है, कैसे लिखना है, किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, तब देखते हैं हम, ठीक है।